क्या आप आपके boring PC setup से परिशान है? क्या आप आपके PC को एक random makeover देना चाहते हो? या फिर आपको कुछ YouTube gamers की तरह आपके setup में छोटी सी जान डाल गए है? But I guess sometimes इस छोटी सी जान डालने वे लिए पैसे ज़्यादा लग जाते हैं? Well, I guess you have landed on the correct video because आज के वीडियो में हम लोग thousand rupees में आपके boring PC को कुछ ऐसा makeover देंगे तो यार मैं हूँ आपका हूश्पदीक, आप हो next thing के channel पर और बिना किसी रुकावट के Let's begin So first and foremost, आगे बढ़ने के पहले में एक छोटा सा disclaimer देना चाहूँगा So yeah, मैंने ये product मेरे 27-inch monitor के लिए मंगाया था So accordingly, मैंने 2-meters की LED strip चूज करी थी अगर आपका monitor इस से vary करता है For example, आपका monitor 24-inch का हो सकता है या फिर 21-inch का हो सकता है So accordingly, आप इस chart को follow कर दो Once that's sorted, मित्रो, unboxing की तरफ बढ़ा जाए So yeah, मेरे order के साथ, मुझे ये box मिला था So accordingly, सामने और sites पे खाली LED strip लिगा है Nothing else fancy Not even a brand name But that's fitting, since ये product Chinese third-party vendors बनाते है अगर डबे को पीछे के side पर flip कर दो तो उससे और थोड़ी details reveal होंगी As said earlier, मैंने 60 LED का strip kit order किया था Accordingly, मैंने length में 2 meters choose किया था Next, यहाँ पर IP class लिखा है तो यार, मैंने जिस seller से ये चीज़ order की थी वहाँ पर कहीं पर भी लिखा नहीं था कि ये waterproof है So पता नहीं, यह सब यहाँ पर mentioned भी क्यों है It is very strange और LED type के अगर बात करें तो यह WS2812B वाला model है यह actually मैंने title से पढ़ा But specs में company ने लिखा है कि यह SMD5050 वाला model है लेकिन बॉक्स पर जोनों मैंसे कोई भी चीज मेंचिन नहीं है अपने को कह है? अपने को चीज चले से मतलब बाकी सब गा तेल लागाने तो इसके पहले कि मैं आपको और पकाऊ चलो भाई अन्बॉक्स करते So finally box में आपको चार चीजें मिलेंगी Starting with a EU plug power connector जो की 5V 3A का output देगा Next is light box dream color यह basically एक छोटा सा module है जो आपके LED strips and PC के बीच में as a brain function करेगा We'll soon configure it later in the video असान सब्दों में कहा जाए तो monitor पे आपके जो output आएगा उस चीज को यह automatically उन LED strips पर convert करने को help करेगा Next is the data cable जो surprisingly बहुत ही अच्छी quality किये है और lastly यह रही हमारी LED strip kit along with its proprietary connectors इसमें आपको 3M के stickers देखने मिलेंगे and कुछ end supporters भी मिलेंगे अल्दों seller ने समें और भी कई कुछ चीजे अड़ की है for example इसमें L-shape के जो end connectors है वो भी आभी आपको box में मिलना चालो होगी और हाँ यह चीज में क्या बोल रहा हूँ आपको तभी समझेगा जब हम LED strip को monitor के पीछे apply करना चालो करेंगे तो now get your monitor on a good surface जैसे मैंने इसे मेरे बेड पर रखा है and let's get down with applying the LED strip now follow the exact same steps as I do मैंने बहुत सारे वीडियो देखे इसके उपर and किसी ने भी cable management के उद्दे पर इत्तु सी भी कोशिश नहीं किये which is very surprising but figure not your boy is there for the rescue so again जैसे मैं अप्लाई कर रहूँ वैसे ही आप लगाना start में थोड़ी सी gap छोड़ देना as it is for cable management और हाँ sticker को ठीक से निकालना और ठीक से लगाना because मैंने थोड़ा सा goo कर दिया था जिसके वैसे मुझे double sided tapes लगाने पड़े थे हर एक edge पर ठीक से fold करना कहीं पर भी आप इसको bend मत करना नहीं तो आपकी सारी महनत पानी में जाएगी यहाँ पर edges में आप L-shaped connectors का उपयोग भी कर सकते हो जिसके बज़े से ends जो मेरे यहाँ पर bend दिख रहे है वो आपको smooth दिखेंगे लेकिन it might get a bit tedious as आपको LED strips को काट कर ठीक से joint करना पड़ेगा so I'll suggest मैंने जो इस वीडियो में किया है उसी चीज़ को आप भी follow करो installation थोड़ा easy हो जाएगा अगर थोड़ा सा excess part end में बज भी जाए तो उसे काट दो since उसे dangling रख कर कोई मतलब नहीं है again फिर से बोल रहा हूँ कि hopefully जैसे मैंने लगया है वैसे उसी same exact order में आपने भी लगया है once you are done with the process get back all the components जो आपको इसके box में मिले थे now take the light box dream color controller and LED strip का जो data वाला cable या उसका connector है उसको उसके data port में connect कर दो next take the USB cable and USB वाले port में connect कर दो इसका जो दूसरा end है जो कि एक USB type A port है वो आपके CPU में जाएगा lastly take the power connector and LED strip के power supply वाले end में उसको connect कर देना so अभी आपका basic hardware setup तो properly complete हो गया है so before proceeding ahead यह जो dream color box है इसको आप एक double sided tape से monitor के पीछे चिपका देना ताकि आपका background जो है वो एकदम clean रहेगा and wires भी नहीं रिखेंगे cable management अभी आशा करता हूँ कि आपनी USB type A port को आपके CPU में connect कर दिया है and power plug को भी plug-in कर दिया है फिलाल तो LED चालू नहीं होंगी तो घबराना मत इसे हमें configure करना पड़ेगा उसी के बाद यह चालू होंगी और ठीक से function करेंगी so now let's just start with the software setup first and foremost आपको MB box software download करना पड़ेगा जिसका direct download link will be present in the description box once it's downloaded follow the setup process carefully as अभी से tricky part चालू होगा as at first यह बहुत confusing है अभी जो जो चीज मैं अंटिक करूंगा during installation process आप भी same चीज को follow करना at the last stage of installation अडा लाइट को choose करना and then finally launch MB box अभी यहां पर आपको device status connected है या नहीं check करना पड़ेगा if it is connected you are good to go if it isn't then आपको इसकी USB port को find out करना पड़ेगा तो in device manager आपको इसकी जानकरी मिल जाएगी accordingly मैंने इसी का USB-A port जो है वो COM4 port पर लगया था now get back to the MB box software first turn on use backlight then click on more settings तब और कुछ details reveal होंगी next इसका जो mode है वो screen capture पर selected रहना चाहिए तो इसे भी एक बार cross check कर लेना finally click on port and आपका desired port जिस पे यह LED strip का data connection है जो की मेरा COM4 है उसको select कर देना and by now आपकी LED चालू होनी चाहिए well I see you smiling congratulations you're halfway through the process now next click on number of zones and select 105 अगर आपने भी यहाँ पर 2 meters की केबल खरीदी है तू और एल्स आपका number वेरी करेगा this is actually the total number of bits on your LED strip now click on show areas of capture immediately select more settings and finally click on wizard capture zones अब यहाँ पर number of zones horizontally को 33 तक कर दो and दोनों horizontal and vertical lens को 0 से 3 कर दो then make sure कि इसका जो aspect ratio है वो 16 इस्टो 9 है और finally offset of the first zone को आप 4 पर कर दो remember हम लोग ने शुरुबात में थोड़ी सी जगा रखी थी and then start किया था यह उसी output coordination को बरकरार रखेगा बस इसके बाद apply पर click कर दो and then finally click on save settings जिससे आपका ambilight setup complete हो जाएगा and basically you're good to go अब तो sky is the limit यार मैंने एक चीज़ observe की है कि इससे video consumption and gaming पर एक अलगी effect आता है and overall मेरा PC usage है थोड़ा prolonged usage पर हो गया है and as a content creator I absolutely love it so so far अगर आप gaming करते हो या आप video consumption थोड़ा ज्यादा करते हो तो this will help out in easing out क्या बलते हो उसको in helping out on those experience to make it a lot better so it gets a big thumbs up from me colors भी काफी accurate है and brightness is also decent for the price night या low light में तो it looks fabulous this is actually the first time that I'm trying something like this and मैं तो भाई बिलकुल प्यार में पड़े हो सब मोना है also one more thing अप इसी exact same setup को TV पर भी ट्राइगर सकते हो provided you have a Android smart TV because वहां पर generally content का जो creation या content का जो consumption है वो थोड़ा ज्यादा होता है as a user और PC के मुकाबले में Android TV का जो setup रहेगा वो भी बहुत easy और fast रहेगा because यहां पर आपको खाली एक paid app install करना पड़ता है and the usual जो setup बहुत ही easy है compared to the PC which is very very complicated but since I don't have Android on my smart TV I cannot show you how to do this maybe an upcoming video so बस यही कुछ चीज़े की को मुझे शेयर करनी थी ताकि अगर आपने इस प्रोड़क को खरीदा है तो आपका installation process जो है वो थोड़ा streamlined और smooth रहे अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो definitely like, share, subscribe ताकि आपको हमारा content ऐसे ही regularly मिलते रहे and with that being said spread happiness and be kind to one another see ya